और आज की इस एपिसोड में gtl infra stock के बारे में डिस्कस करेंगे। gtl infra इस समय 3.76 रुपीज के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है और मेरे व्यूज हमने आपको क्या कहे, टू रुपीज सिक्सटी पैसे के लेवल्स को ही जब इसने ब्रेकआउट करा तो पोटेंशियली ये फोर रुपीज और फोर रुपीज ट्वेंटी पैसा और दूसरा मैक्सिमम एट प्लस तक का लेवल दिख सकता है। बिल्कुल फंडामेंटल स्टॉक तो बिल्कुल नील ही है, लेकिन ये ट्रेंड ऑपरेटर ड्रिवन ट्रेंड हो सकता है क्योंकि ये बुल मार्केट का लीडर है और बाजार ऑल टाइम हाई पे है और यहाँ ये स्टॉक आउट परफॉर्म करते दिख सकता है। गलती ऐसा ना करें कि बड़े कैपिटल को लगा दें। आप हमारे एनालिसिस को हमारे प्रीमियम टेलीग्राम जो कि बिल्कुल फ्री है वहां से जा करके आप देखें और आपको एनालिसिस पसंद आए तो अपने कलीग्स, फ्रेंड्स, दोस्त, रिलेटिव जो भी ट्रेडिंग के अंदर है उन तक ये वीडियो, चैनल और टेलीग्राम सभी को शेयर करें, क्योंकि हमारा मकसद है इंडिया के सभी रिटेल इन्वेस्टर को गलत ट्रेड से बचाना। आज देखेंगे तो 16.41 करोड़ के वॉल्यूम जो है इस स्टॉक में दिख रहा है और इसके अलावा इस समय जो डिलीवरी स्टॉक की है वो कंटिन्यूस बेटर डिलीवरी दिख रही है। टेक्निकल ट्रेंड देखेंगे तो काफी स्ट्रॉन्ग दिख रहा है और जिस प्रकार से इसने टू रुपीज सिक्सटी पैसे के लेवल को ब्रेकआउट करा, ये जो डेप्थ था वो पहला टारगेट आया। यहाँ देखेंगे ये जो डेप्थ है ये टारगेट ऑलरेडी हिट हो चुका है थ्री रुपीज फोर्टी फाइव पैसे के। अब दो टारगेट दिख रहा है, पहला टारगेट ये वाला जो हमने कहा था four rupees four rupees twenty पैसे के आसपास का, और दूसरा देखेंगे तो एट प्लस तक के टारगेट दिख रहे हैं। इस समय हमारे लिए जो स्टॉप लॉस होना चाहिए वो थ्री रुपीज फोर्टी पैसे के स्टॉप लॉस, यानी इसके नीचे ही वीकनेस आएगी जब तक ये लेवल ब्रेकडाउन नहीं हो। ट्रेंड।